नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे kidney stones के बारे में। इनके क्या Symptoms हैं, इनके लिए हम क्या टेस्ट कर सकते हैं, इन्हें कैसे ट्रीट करते हैं, इसकी क्या क्या ऑपरेशन है और इसकी हम प्रिवेंशन कैसे कर सकते हैं। किडनी स्टोन एक बहुत ही कॉमन बीमारी है और देखा गया है कि 10 में से किसी एक इंसान को अपनी लाइफ टाइम में किडनी में स्टोन हो सकता है। सबसे कॉमन symptom है lumbar region में पेन होना। lumbar region जैसे कि आप इस फिगर में देख सकते हैं। इसके अलावा पेशेंट को नोजिया यानी उल्टी जैसा फील होना या वॉमिटिंग यानी प्रॉपर उल्टी होना, यूरिन पास करते हुए पेन होना, यूरिन में ब्लड आना, ये सब भी पेशेंट फील कर सकता है। अगर पेशेंट को इन्फेक्शन हो जाए तो पेशेंट को इससे फीवर या ठंड लग के बुखार भी आ सकता है। kidney stones बनते कैसे हैं? हमारे यूरिन में बहुत सारे केमिकल्स होते हैं यानी calcium, sodium, oxalate, uric acid इत्यादि। और अगर हम पानी कम पी रहे हैं, अगर किसी कारण से यूरिन ज़्यादा गाढ़ा हो गया है या ये मिनरल उसमें बढ़ गए हैं तो ये वहाँ पर क्रिस्टलाइज कर सकते हैं। वो रेत के दाने की तरह धीरे धीरे बढ़ते रहते हैं और kidney stones फॉर्म हो जाते हैं। kidney stone का साइज़ बहुत छोटा भी हो सकता है और अगर ये समय से ट्रीट ना किए जाएँ तो धीरे धीरे बढ़कर ये बहुत बड़े भी हो जाते हैं। इसके टाइप्स क्या हैं? kidney stones के कई टाइप्स हैं, जैसे कि सबसे कॉमनली कैल्शियम ऑक्सलेट या कैल्शियम फॉस्फेट स्टोन्स देखे जाते हैं। ये कैल्शियम के बने होते हैं, हार्ड रहते हैं और यूजुअली पानी कम पीने की वजह से होता है। Uric acid stones animal proteins यानी बीफ, पोल्ट्री, एग, फिश, इनके ज़्यादा खाने की वजह से यूरिक एसिड ज़्यादा होने की वजह से ये हो सकते हैं। स्ट्रूवाइट स्टोन यूजुअली किसी इन्फेक्शन की वजह से होते हैं और बार बार इन्फेक्शन होने की वजह से एक स्टैग हॉर्न नाम का कैलकुलस भी बन सकता है जो कि बहुत बड़ा हो सकता है और आपकी किडनी को बैडली इन्फेक्ट कर सकता है। सिस्टीन स्टोन्स किसी खास बीमारी जिसमें सिस्टीन यूरिया हो रहा है यानी कि यूरिन में सिस्टीन ज़्यादा सिक्रीट हो रही है, उन पेशेंट्स में ही देखी जाती है। kidney stone होने के रिस्क फैक्टर्स क्या हैं? अगर आप पानी इनफ नहीं पी रहे हैं, ज़्यादा मीट या प्रोटीन रिच डाइट लेने से, वो फूड जिसमें कि सोडियम या शुगर की क्वांटिटी ज़्यादा है, आप कोई फैमिली हिस्ट्री है kidney stones की या किसी तरह का ब्लॉकेज है यूरिनरी ट्रैक में, जैसे कि प्रोस्टेट का बड़ा होना, यूरेथ्रा का स्ट्रक्चर होना, यूरेटर का स्ट्रक्चर होना, जिससे कि यूरिन प्रॉपरली ड्रेन नहीं कर पा रहा है, इन कंडीशंस में भी ये बढ़ जाता है। कुछ पेशेंट जिसमें गैस्ट्रिक बाईपास सर्जरी करवाई गई है उसमें भी kidney stones के इंसिडेंट्स पहले से ज़्यादा देखने को मिले हैं। और कुछ मेडिसिन्स जैसे कि diuretics, calcium based antacids, anti seizure medicines, इनसे भी kidney stones का रिस्क बढ़ जाता है। बहुत सारी ऐसी मेडिकल बीमारियां हैं जिनमें kidney stones का रिस्क बढ़ जाता है, जैसे कि diabetes, gout, high blood pressure, kidney में सिस्ट होना, मोटापा होना, पैराथायरॉयड की बीमारी, ऑस्टियोपोरोसिस होना, यूरिन में हाइपर कैल्सीयूरिया यानी यूरिन में कैल्शियम ज़्यादा सिक्रेट होना, cystic fibrosis, cystinuria, primary hyper oxaluria, इसी तरह का पैरालिसिस होने में भी kidney stones का रिस्क बढ़ जाता है। इससे क्या क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं?
ब्लॉकेज की वजह से किडनी का ख़राब होने का रिस्क बहुत बढ़ जाता है, जैसे कि हाइड्रोनेफ्रोसिस होना, यानी कि जो किडनी के अंदर यूरिन के डक्ट्स हैं उनमें सूजन आ जाती है। किडनी की बार बार इन्फेक्शन होके किडनी में पस पड़ सकती है, यानी कि पाइलोनेफ्राइटिस या पाइलोनेफ्रोसिस होना। किडनी का फेलियर हो सकता है क्योंकि बार बार किडनी को इंजरी होती है या वो ब्लॉक हो जाती है। बार बार यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन हो सकता है और आगे बढ़कर एक क्रॉनिक किडनी डिजीज़ में कन्वर्ट हो सकता है और किडनी का इरिवर्सिबल डैमेज भी हो सकता है। क्या क्या टेस्ट करवाए जाते हैं किडनी स्टोन्स को जांचने के लिए? सबसे सिंपल टेस्ट है कि डॉक्टर्स आपका एक यूरिन टेस्ट करवा सकते हैं जिसमें कि ब्लड या कुछ ऐसे क्रिस्टल्स दिख सकते हैं जो कि इशारा करते हैं कि किडनी में स्टोन हो सकता है। अल्ट्रासाउंड में भी बहुत सारे स्टोन्स नज़र आ जाते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर एक स्टोन अल्ट्रासाउंड में नज़र आए। इसी तरह एक्सरे में भी और सीटी स्कैन में भी ये स्टोन्स देखे जा सकते हैं, लेकिन कुछ कुछ स्टोन्स जिसमें कैल्शियम कम है वो कई बार एक्सरे, सीटी, अल्ट्रासाउंड में देखने में मुश्किल आ सकती है। इसी तरह एक आईवीपी टेस्ट है जिसमें कि डाई देकर डिफरेंट डिफरेंट टाइम इंटरवल्स पे दोबारा दोबारा एक्सरे किए जाते हैं ताकि स्टोन का साइज़ और उसकी जो लोकेशन है वो कंफर्म की जा सके। kidney stones को मैनेज कैसे करते हैं? ज़रूरी नहीं है कि हर एक स्कैन में जिसमें किडनी स्टोन नज़र आ रहा है उसमें ऑपरेशन की ज़रूरत है। अगर स्टोन बहुत छोटे हैं और किडनी के एक साइड में पड़े हैं और किडनी को कोई नुकसान नहीं कर रहे हैं, आपको कोई सिम्टम नहीं दे रहे हैं, तो उन्हें निगलेक्ट किया जा सकता है। जस्ट पानी ज़्यादा पीने से भी इनका साइज़ कम हो सकता है या वहीं रुक सकता है। अगर स्टोन्स पेन कर रहे हैं या आपके स्कैन में कोई किडनी को डैमेज कर रहे हैं और उनका साइज़ बहुत छोटा है, यानी कि जस्ट सपोज फाइव एम एम तक का ही है, देन कुछ कंडीशंस में हम ज़्यादा पानी देकर आपको कुछ दवाइयाँ देकर जिससे कि आपके Symptoms कंट्रोल हो जाएं, आपकी पेन कम हो जाए, नोज़िया वॉमिटिंग कंट्रोल हो जाए और इन्हें बाहर निकलने में आसानी हो, कुछ ऐसी मेडिसिन देकर हम कुछ दिन वेट कर सकते हैं कि शायद ये नेचुरल तरीके से ही यूरिन में पास हो जाएं। लेकिन अगर ये पास नहीं होते हैं या पेन बहुत ज़्यादा है या कॉम्प्लिकेशंस आ रही हैं या स्टोन का साइज़ ही बहुत बड़ा है, then with some kind of procedure जिससे कि ये स्टोन को निकाला जा सके। प्रोसीजर्स कई सारे हैं, जैसे कि शॉक वेव लिथोट्रिप्सी, जिसमें अल्ट्रासाउंड की शॉक दिए जाते हैं। पेशेंट को एक अल्ट्रासाउंड वाली मशीन में एक पानी के अंदर बिठाया जाता है और उसके थ्रू स्टोन्स को अल्ट्रासाउंड में देखकर निशाने से अल्ट्रासाउंड की वेव्स मारी जाती हैं ताकि वो टूट जाएं और टुकड़े-टुकड़े होकर यूरिन में पास हो जाए। Then PCNL यानी कि परक्यूटेनियस नेफ्रोलिथोटमी, जिसमें कि एक बहुत ही छोटे कट से पीठ के रास्ते से एक कैमरा किडनी के अंदर डाला जाता है और उसके थ्रू ही स्टोन को निकाल दिया जाता है। PCNL एक बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड सर्जरी है। यूजुअली पेशेंट अगले दिन डिस्चार्ज कर दिए जाते हैं और इसके ऊपर कोई भी स्टिच नहीं लगाया जाता। जो छोटा सा जख्म है वो अपने आप ही भर जाता है। एक सिंपल बैंडेड लगाई जाती है जो आप अपने आप ही चेंज कर सकते हैं और कुछ ही दिनों में ये जख्म अपने आप भर जाएगा। कुछ पेशेंट्स में एक स्टेंट रखा जाता है जो कि किडनी से लेकर यूरिनरी ब्लैडर तक जाता है इसका एडवांटेज ये है कि यूरिन अपने नॉर्मल रास्ते से ही जाए और जो पीछे से जो स्टोन निकालने के लिए होल किया गया है उसके रास्ते यूरिन ना जाए, इसलिए कुछ दिनों के लिए स्टेंट रखा जाता है जो बाद में यूरिन के रास्ते से ये कैमरे से निकाल दिया जाता है। इसके अलावा लेप्रोस्कोपिक सर्जरी भी की जा सकती है। दूरबीन से पेट के पिछले हिस्से में किडनी को लोकलाइज करके उसमें से स्टोन निकाले जा सकते हैं। अगर ये स्टोन किडनी से स्लिप होकर यूरिन के रास्ते यानी यूरेटर में आ गए हैं, आर आई आर एस एक नई टेक्निक है, मतलब है रिट्रोग्रेड इंट्रा रीनल सर्जरी, यानी कि यूरिन के रास्ते से ही एक बहुत पतला स्कोप और पतले से इंस्ट्रूमेंट्स पास किए जाएंगे और वहीं से किडनी में एंटर करके इन स्टोन्स को निकाल दिया जाएगा। क्योंकि ये नई टेक्निक है, इंस्ट्रूमेंट बहुत फाइन है, इसकी कॉस्ट नॉर्मल पी सी एन एल से कुछ ज़्यादा हो सकती है। लेकिन एडवांटेज ये है कि कोई भी आपके पीठ में कट नहीं लगेगा और आप बिना किसी चीरे के किडनी स्टोन से निजात पा सकेंगे। लेकिन हो सकता है कि बड़े स्टोन्स इससे ना निकाले जा सकें और उसमें आपको पी सी एन एल की ज़रूरत पड़ जाए। ओपन सर्जरी आजकल बहुत ही कम केसेस में की जाती है क्योंकि ज़्यादातर केसेस में आर ए आर एस या पी सी एन एल सक्सेसफुल रहते हैं। kidney stones को अवॉइड कैसे करें? एक अच्छा हेल्दी वेट मेंटेन कीजिए, ओबिसिटी है तो वेट को कम कीजिए, पानी ज़्यादा पीजिए, एनिमल प्रोटीन्स की और शुगर और सोडियम की इंटेक को कम कीजिए। अगर आपको ऑलरेडी स्टोन निकलवाया हुआ है तो उसका एनालिसिस कराइए, यानी कि लैब में देकर ये एनालिसिस कराइए कि वो किस चीज़ का बना हुआ है और उसके अकॉर्डिंगली आप कुछ टाइप्स ऑफ फूड्स अवॉइड कर सकते हैं। यानी कि अगर ऑक्सलेट स्टोन्स हैं तो spinach, wheat bran, tree nuts, peanuts ऐसी चीज़ें अवॉइड करनी है। अगर कैल्शियम स्टोन्स हैं, इसी तरह अलग-अलग स्टोन्स के डिपेंडिंग आपको डॉक्टर्स एक डाइट चार्ट देंगे और उस स्टोन्स के हिसाब से आप उन चीज़ों को अवॉइड कीजिए। होप के वीडियो देखकर आपको किडनी स्टोन्स के बारे में काफ़ी आइडिया लगा होगा। अगर आप या आपके अराउंड कोई किडनी स्टोन से पीड़ित है तो अब आप एक अच्छा डिसीजन ले पाएंगे और हेल्दी लाइफ में वापस आ पाएंगे। Thank you.